सावन में शिव भक्त क्यों करते हैं कांवड़ यात्रा? जाने कब और कैसे हुई थी इसकी शुरुआत। सावन मास भोलेनाथ को समर्पित माना गया है। सावन के महीने में शिवालयों में भक्तों का जमावड़ा लगता रहता है। पूरे दिन मंदिरों में हर हर महादेव के जयकारे गूंजते हैं। सावन मास में शिव भक्त भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए कांवड़ यात्रा भी करते हैं। इस दौरान कांवड़ को एक क्षण के लिए भी धरती पर नहीं रखा जाता है। तो आइए जानते हैं क्यों की जाती है कांवड़ यात्रा और कब हुई इसकी शुरुआत। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भगवान भोलेनाथ के भक्त हरिद्वार से पवित्र नदी गंगा का जल लेकर शिवजी का अभिषेक करने के लिए अपने स्थानीय शिव मंदिर तक कावड़ को कंधे पर उठाकर लाते हैं। ये संपूर्ण यात्रा पैदल ही की जाती है। कांवड़ यात्रा करने वाले भक्तों को kawariya कहा जाता है। कावड़ के जल से भगवान भोलेनाथ का अभिषेक श्रावण मास की चतुर्दशी के दिन किया जाता है। मान्यता है कि इस कठिन यात्रा को करके कावड़ के पवित्र जल से भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करने वाले व्यक्ति की हर मनोकामना पूरी होती है और शिवजी की कृपा उस पर बनी रहती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस कांवड़ यात्रा द्वारा ये संदेश मिलता है कि भगवान भोलेनाथ केवल अपने भक्तों की श्रद्धा और एक लोटे जल के अभिषेक से भी प्रसन्न हो जाते हैं। वहीं कांवड़ यात्रा की शुरुआत को लेकर कई कथाएं प्रचलित हैं। एक पौराणिक कथा के अनुसार सबसे पहले कांवड़ यात्री श्रवण कुमार को माना जाता है, जिन्होंने अपने नेत्रहीन माता-पिता को कावड़ में बैठाकर संपूर्ण यात्रा पैदल की थी। श्रवण कुमार अपने माता-पिता को हरिद्वार लाए थे और यहाँ से गंगा का जल लेकर शिवजी का अभिषेक करवाया था। वहीं एक अन्य पौराणिक कथा के अनुसार भगवान परशुराम ने सर्वप्रथम गढ़मुक्तेश्वर से नंगे पैर कांवड़ यात्रा करके बागपत के निकट स्थित पूरा महादेव मंदिर में भगवान शिव का गंगा जल से अभिषेक किया था। वहीं आज के समय में कांवड़ यात्रा कई तरह से की जाने लगी है, लेकिन वास्तव में कांवड़ यात्रा पैदल की जाती है और यात्रा के दौरान भक्तों को कड़े नियमों का पालन करना होता है। कांवड़ यात्रा के दौरान भक्तों को सात्विक भोजन करना होता है, मांसाहार और शराब आदि के सेवन से बचना होता है। वहीं रास्ते में कहीं भी कावड़ जमीन पर नहीं रखी जाती है। विश्राम के समय में भी कावड़ को पेड़ पर लटकाना होता है। अगर कावड़ को नीचे रखा तो उसका उद्देश्य सफल नहीं हो पाता। ऐसे में दोबारा गंगा जल भरकर यात्रा शुरू करनी होती है। कांवड़ यात्रा के दौरान आपने जिस मंदिर में अभिषेक करने का संकल्प लिया है, वहां तक आपको पैदल चलकर जाना होता है। कहा जाता है कि कांवड़ यात्रा नियमों के साथ पूरी करने पर मन्नत जरूर पूरी होती है।